ये सिंपल क्वेश्चन JEE Mains 2023 में आया था और फिर भी बहुत सारे स्टूडेंट्स का ये गलत हो गया। तो आइए सीखते हैं कि इसको सॉल्व कैसे करते हैं। यहाँ पे एक हमें इंडक्टर दे रखा है, रेजिस्टेंस दे रखा है और एक बैटरी कनेक्टेड है 12 वोल्ट की। इसमें करंट 2 एम्पियर फ्लो कर रहा है और D I by D T हमें दे रखा है। हमें पूछा है वैल्यू ऑफ वी ए बी, मतलब ए पॉइंट ये है, बी ये है, V A B means potential difference between A and B. तो वी ए बी को क्या लिखेंगे, V A minus V B, this is our V A B. अब इसको फाइंड कैसे करेंगे, देखो ए पॉइंट से हम शुरू करते हैं चलना। ए पॉइंट का पोटेंशियल वी ए है, सो मैं लिखूंगा वी ए, करंट I मान रहा हूं तो वी ए माइनस, पहले रेजिस्टेंस आ रहा है, करंट के डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं तो पोटेंशियल ड्रॉप होगा, सो V A minus I R. फिर इंडक्टर आ रहा है, इंडक्टर में जो पोटेंशियल ड्रॉप होता है that is minus L D I by D T, तो इसको लिखेंगे minus L into D I by D T. फिर ये बैटरी आई है और इसमें हम पॉजिटिव से नेगेटिव टर्मिनल की तरफ जा रहे हैं, इसका मतलब ड्रॉप हो रहा है, so minus E is equal to V B. ठीक है, तो यहां से मैं लिख सकता हूं V A minus V B is equal to E plus I R plus L D I by D T. अभी इन सब की वैल्यूज हम पुट कर देते हैं। ई कितना है, 12 volt, I is 2, R is 12, 2 into 12 is 24 plus L 6 है और D I by D T minus 1 है, so 6 into minus 1 which is minus 6। ये कितना हो गया, uh, this is 24 plus 6, it will become 30 volts.